हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम कक्षा पाँच की हिंदी पढ़ेंगे। पाठ दस, कितनी अच्छी बात। यह एक कविता है। इस कविता के माध्यम से कृष्ण शलभ जी हमसे ये बता, हमें बताना चाहते हैं कि कितनी अच्छी बात है है ना? प्रकृति हमें क्या क्या उपहार दिए बैठी हुई है। प्रकृति से हमें कितने अच्छे अच्छे उपहार मिले हुए हैं, है ना? चलिए इसको पढ़ते हैं। कितनी अच्छी बात सुनो जी। कितनी अच्छी बात सुनो जी, कितनी अच्छी बात। सदा चाँद चांदनी लुटाता, झरना सबकी प्यास बुझाता, पेड़ सदा सबको फल देते, सूरज संग उजाला, सूरज संग उजाला लाता। खुद खुद जलकर देता दीपक सा अंधकार को मात। ठीक समय पर मौसम आते, अपना अपना रंग जमाते, लाते जो सौगात साथ में, बड़े प्यार से सब दे जाते, इनके साथ खेलते रहते, देखो जी दिन रात। अब देखिए, अब प्रस्तुत कविता में प्रकृति के द्वारा मिलने वाले उपहारों का वर्णन किया हुआ है। मतलब इसमें क्या किया गया है, प्रकृति से हमें जो उपहार मिलते हैं उन, उनके बारे में उनका वर्णन किया गया है। तो सदा चांदनी चाँद लुटाता, झरना सबकी प्यास बुझाता। जो चाँद की चांदनी है वो हमसे, हमें मिलती है, है ना, रात में भी। आपने देखा होगा जब अमावस्या की रात आती है उस टाइम पे चाँद नहीं निकलता, तो चारों तरफ कितना उजाला रहता, कितना अंधेरा रहता है, है ना। लेकिन जिस जिस वक्त चाँद आता है धीरे धीरे उस उजाले से क्या होती है, रात की जो अंधेरी रात होती है वो कम हो जाती है और व्यक्ति वहाँ पे आसानी से आ जा सकता है। इस प्रकार चाँद की जो चांदनी रात है वो हमेशा, चाँद जो है अपनी चांदनी हमेशा लुटाता रहता है। और झरना जो है सबकी प्यास बुझाता है। झरने का पानी जो मिलता है हमें, उससे लोग प्यास बुझाते हैं, क्योंकि पानी सबके लिए बहुत ही कीमती होती है। इसके अलावा से पेड़ सदा सबको फल देते, और जो पेड़ हैं, है ना, यहाँ पे ये देखिए ये पेड़ है, पेड़ सबको फल देते हैं, है ना, अच्छे अच्छे फल देते हैं। उसके अलावा लकड़ी भी देते हैं। पेड़ों से हमें कितनी सारी चीज़ें मिलती हैं, प्रकृति के द्वारा ही दी जाती है, मतलब ये प्रकृति में है ना, इस वजह से मिलती हैं। और फिर सूरज संग सूरज संग उजाला लाता है। जब अंधेरी रात होती है उसके बाद सूरज हमारे लिए क्या लाता है, रोशनी लाता है, उजाला लाता है। खुद जलकर देता दीपक सा अंधकार को मात, मतलब खुद जल करके, खुद जल करके एक दीपक की तरह हमें रोशनी देता है और अंधेरे को मात का मतलब होता है अंधेरे को हरा देता है। ठीक समय पर मौसम आते, अपना अपना रंग जमाते। हर सीज़न में आपने देखा है, हर एक वक्त मौसम का भी वक्त होता है, कभी ठंडी है, अभी का सीज़न चल रहा है, ठंडी का सीज़न चल रहा है, है ना। फिर उसके बाद क्या आएगा, बसंत ऋतु आएगी, फिर बसंत ऋतु के बाद फिर गर्मी आएगी, फिर गर्मी के बाद क्या आएगी, बरसात आएगी, है ना। फिर बरसात के बाद फिर फिर ठंडी आ जाएगी। तो देखिए समय समय पर क्या होते हैं, मौसम भी आते हैं और अपना अपना रंग जमा देते हैं।
लाते जो सौगात साथ में बड़े प्यार से सब दे जाते। जो भी सौगात का मतलब यहाँ पर ये होता है उपहार, जो भी तोहफ़ा देते हैं उस हिसाब से लोग क्या करते हैं उसको अब बड़े प्यार से लेते हैं उपहार उससे। अब रंग जो मौसम है तो मौसम क्या उपहार देता है? ठंडी का उपहार दे रहा है, गर्मी का उपहार दे रहा है, उसके हिसाब से जो प्रकृति का परिवर्तन है उसके हिसाब से हमें उससे बहुत सारे फ़ायदे मिल जाते हैं। क्योंकि हर वक्त में ज़रूरी नहीं अगर ठंडी ठंडी पूरे टाइम रहेगी तो प्रकृति का परिवर्तन नहीं होगा, जिससे क्या होगा, प्रकृति में असंतुलित होगी, जिससे हमें कई भी नुकसान उठा सकते हैं, जिससे हम भी बहुत सारे नुकसान जो है पा पाएँगे। इसलिए प्रकृति में तब समय समय पर परिवर्तन होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए समय समय पर मौसम आते हैं। फिर बड़े प्यार से सब दे जाते, इनके साथ खेलते रहते, देखो जी दिन रात। और इन्हीं के साथ हम क्या करते हैं, दिन रात खेलते रहते हैं। तो इसको मैं आपको एक बार फिर ईजी वे पे बता देती हूँ। इस कविता में क्या है, जो हमें प्रकृति के द्वारा उपहार मिले गए हैं ना, उनका वर्णन किया गया है। चाँद से हमें चांदनी मिलती है, झरनों से हमें मीठा पानी मिलता है जिसे पीकर हम अपनी प्यास बुझाते हैं। पेड़ों से तरह तरह के फल मिलते हैं, है ना। सूरज के आकाश सूरज के आकाश में उगने से दिन की शुरुआत हो जाती है, अंधेरा क्या हो जाता है, भाग जाता है। ठीक समय पर मौसम भी बदलते हैं और उनके साथ और वो अपने साथ तरह तरह के सौगात मतलब कई उपहार लेकर आते हैं। इस प्रकार ये पाठ जो है समाप्त होता है, ठीक है। और इसके प्रश्न उत्तर आपको अपनी कॉपी में लिखना है, शब्दार्थ को भी कॉपी में लिखना है और याद करना है। Okay, thank you students.